Congress को Bengal से नहीं मिली Mamata, टीएमसी ने फेरा उम्मीदों पर पानी। नमस्कार, आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। टीएमसी नेता डेरेक ओ ब्रायन ने कहा कि कुछ हफ्ते पहले टीएमसी चीफ और पश्चिम Bengal की मुख्यमंत्री Mamata बनर्जी ने कहा था कि टीएमसी Bengal की सभी बयालीस सीटों पर चुनाव लड़ रही है। लोकसभा चुनाव में बीजेपी के खिलाफ अखिलेश यादव और अरविंद अरविंद केजरीवाल से हाथ मिलाने के बाद Congress Mamata बनर्जी को साथ लाने की कोशिश कर रही थी। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने Congress से गठबंधन करके सत्रह सीटें दी हैं, जबकि आम आदमी पार्टी ने Congress के साथ दिल्ली, हरियाणा, गुजरात, गोवा और चंडीगढ़ के लिए हाथ मिलाया है। इसके ऐलान के बाद Congress ने टीएमसी के साथ सीट बंटवारे को लेकर बातचीत की कोशिश की, लेकिन शुक्रवार शाम को टीएमसी की ओर से बयान जारी किया गया कि हमारे रुख में कोई बदलाव नहीं है, हम Bengal की सभी बयालीस सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेंगे। टीएमसी नेता डेरेक ओ ब्रायन ने कहा कि कुछ हफ्ते पहले टीएमसी चीफ और पश्चिम Bengal के मुख्यमंत्री Mamata बनर्जी ने कहा था कि टीएमसी Bengal की सभी बयालीस सीटों पर चुनाव लड़ रही है। हम असम की कुछ सीटों और मेघालय की तुरा लोकसभा सीट पर भी अपने उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतारेंगे। हमारे इस रुख में कोई बदलाव नहीं हुआ है। Bengal में कहां फंसा है पेंच? सूत्रों के मुताबिक Bengal में Mamata बनर्जी Congress को सिर्फ दो सीटें देना चाहती हैं। अपनी बात पर अडिग Mamata बनर्जी का कहना है कि Congress ने साल दो हज़ार उन्नीस में केवल दो सीटों पर जीत हासिल की थी, वही सीटें इस बार Congress को टीएमसी देने के लिए तैयार है। Congress Bengal में पिछली बार जीत गई बरहामपुर और मालदा दक्षिण के अलावा भाजपा के कब्जे वाली दार्जिलिंग, मालदा उत्तर और रायगंज और पुरुलिया सीटें चाहती है। हालांकि इन सभी सीटों पर Mamata बनर्जी के मानने की संभावना कम दिख रही है। वहीं सूत्रों का कहना है कि तृणमूल Congress असम में दो और मेघालय में एक सीट अपने लिए चाहती है। हालांकि Congress मेघालय में सीट देने के पक्ष में नहीं है। असम में लोकसभा की चौदह और मेघालय में दो सीटें हैं। इससे पहले Mamata बनर्जी ने Bengal की बयालीस सीटों पर एकला चलो रे का मैसेज देते हुए अकेले चुनाव लड़ने का ऐलान किया था। पहले Congress को बयालीस में से दो सीटें देने का ऑफर था, लेकिन Congress इससे ज्यादा की मांग कर रही थी, जिसके बाद Mamata ने कहा कि पश्चिम Bengal में सीट शेयरिंग को लेकर Congress ने मेरा प्रस्ताव ठुकरा दिया, हम Bengal में अकेले चुनाव लड़ेंगे। Mamata बनर्जी ने कहा था, मैंने हमेशा कहा है कि Bengal में हम अकेले चुनाव लड़ेंगे, हम सेकुलर पार्टी हैं, Bengal में हम अकेले बीजेपी को हराएंगे। हालांकि मैं अभी इंडिया अलायंस का हिस्सा हूं। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।